सो गाइस, हम लोग बात कर रहे हैं नॉन कंटिन्यूस verbs की। नॉन कंटिन्यूस verbs जैसे हम पिछले सेशंस में कर चुके हैं, वो verbs होते हैं जिनमें आईएनजी नहीं लगता, राइट। अब हैव एक बहुत इंपॉर्टेंट नॉन कंटिन्यूस verb है। बहुत सारी बुक्स में, बहुत सारे टीचर्स, मैं भी बहुत बार बताता हूँ कि हैविंग जब भी आए नॉर्मली गलत होता है, हमेशा गलत नहीं होता, नॉर्मली गलत होता है, राइट। सो अब सबसे पहला रूल हमें याद रखना है कि अगर टाइम में डिफरेंस है तो हैविंग सही है, नहीं तो हैविंग गलत है। जैसे हमने क्या बात की थी, I have a headache, I am having a headache. आपको ये फर्स्ट वीडियो में डिटेल में मिल जाएगा। आई हैव अ हेडेक, मेरे सर में दर्द है। I am having a headache, मेरे सर में दर्द हो रहा है। तो हिंदी में तो बिल्कुल ठीक लगेगा, but what happens here is I have a headache and I am having a headache, दोनों सेम टाइम की बात कर रहे हैं। Both of them talk about exactly the same time, that is right now. तो दोनों अभी की बात कर रहे हैं। अब जब दोनों अभी की बात कर रहे हैं तो हैविंग गलत हो जाता है। तो हमें क्या पॉइंट याद रखना है, whenever ing and simple present they talk about the same timing, ing is always wrong, right. इसकी अभी हमें नेक्स्ट सेशन में लिस्ट भी करनी है जो बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आज हम उन जगहों की बात करेंगे जहां पे हम हैविंग आराम से लगा सकते हैं, राइट। तो सबसे पहले जो हम हैविंग लगाते हैं वो हम लगाते हैं इन प्लेस ऑफ, सो सबसे पहले जो हैविंग लगता है वो लगता है in place of eat, drink and smoke. So I have my lunch, मैं खाना खाता हूँ। I am having my lunch, मैं खाना खा रहा हूँ। I have a cigarette, मैं सिगरेट पीता हूँ। I have a cigarette every day in the morning and I am having a cigarette, अभी सिगरेट पी रहा हूँ। तो जब मैं खाने पीने या सिगरेट पीने की बात करता हूँ तो मैं हैविंग लगा सकता हूँ। स्मोक, बहुत सारे लोग स्पेशली जो मेरे स्टूडेंट्स या पहाड़ में रहते हैं उन्हें पता होगा कि केवल सिगरेट नहीं पी जाती, P they people speak smoke other things as well. तो हर स्मोकिंग के लिए आप हैव लगा सकते हो, राइट। तो हैव और हैविंग में अपने आप डिफरेंस होगा। इसके बाद जो अगले दो वर्ड्स हैं they are fun and sex. Fun और सेक्स के साथ आप हैव भी लगा सकते हो और हैविंग भी लगा सकते हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। I have fun, I have sex हमेशा मतलब आपकी that is your routine, and I am having fun, I am having sex, that means right now, ठीक है। तो जब भी दिल्ली जाता हूँ मज़े करता हूँ, whenever I go to Delhi I have fun, ठीक है। अभी मैं दिल्ली में हूँ and I am having fun. तो इन दोनों के साथ आप हैव लगाओ, हैविंग लगाओ, कुछ गलत नहीं है। तो ये सारे वर्ड्स वो है जहाँ पे हैव का मतलब होगा हमेशा और हैविंग का मतलब होगा when we talk about right now. Next point, this is a little important, time. अब आई एम हैविंग टाइम बिल्कुल गलत है, क्योंकि आई हैव टाइम मेरे पास अभी वक्त है, आई एम हैविंग टाइम मेरे पास अभी वक्त हो रहा है, बिल्कुल गलत है। सो आई हैव टाइम, ठीक है। लेकिन अगर मैं बता दूं कैसा टाइम, Good, bad, nice, whatever, तो मैं हैविंग लगा सकता हूँ, क्योंकि फिर गुड टाइम और फन सेम बात हो जाती है। I am having a good time, मज़े कर रहा हूँ। I have a good time, मज़े करता हूँ। So whenever I go to Delhi I have a good time. Right now I am in Delhi, I am having a good time. So जब मैं एक ऐसा टाइम बताता हूँ तो हैव और हैविंग दोनों लगा सकता हूँ। तो आप ये पहले चार आपको समझ में आ गए होंगे। पांचवा पॉइंट होता है गिव बर्थ। ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है गाइस, बिकॉज ये अभी रिसेंटली सीजीएल में आया है पिछले से पिछले साल या पिछले साल, और ये एक्सेप्शन का काम करता है। अब फॉर एग्जाम्पल मैं नहीं कह सकता I am having a brother, क्योंकि मेरा भाई हो रहा है does not make sense. I have a brother, मेरा एक भाई है। अब एग्जामिनर ने क्या किया, ये बिल्कुल वही है जो आपको समझ में आ रहा है। अगर मैं कहता हूँ मेरा भाई हो रहा है तो that means the kid is being born, बच्चा पैदा हो रहा है। तो जैसे ही एग्जामिनर ये प्रूव कर दे कि the women is giving birth to the kid, कि विमेन जो है वो ऑपरेशन थिएटर में और वो बच्चा पैदा हो रहा है, केवल उस सिनेरियो में मैं हैविंग बोल सकता हूँ ब्रदर सिस्टर ऐसे वर्ड्स के साथ, राइट। सो जैसे क्वेश्चन क्या आया था, the old man, the women faced a lot of difficulties while she was having a baby, तो वहाँ पे हैविंग अ बेबी बिल्कुल ठीक है। और हमारी बुक्स में लिखा होता है कि ब्रदर सिस्टर्स बेबी के साथ हैविंग नहीं आता। तो एग्जामिनर ने क्या किया, एग्जामिनर ने एक एक्सेप्शन ढूंढा, राइट। तो इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि जब बच्चा पैदा हो रहा होगा तो आप हैविंग लिख सकते हो। तो अब अगेन आई डोंट नो किस लेवल तक के यहाँ पे क्वेश्चंस आ सकते हैं, बट अगर हमारे को यूएस या यूके का पेपर से उन्होंने क्वेश्चन टेपा तो हमारे को ब्रदर सिस्टर आ सकता है, because sex determination is okay, तो ब्रदर सिस्टर उसमें होगा, बट आपसे छोटे रिश्ते होंगे। मैं ये नहीं कह सकता I am having my dad, right, वो गलत हो जाएगा। बट हाँ, I am having a brother, I am having a sister, I am having a daughter, I am having a son, ये सब हो सकते हैं। But I am having a girlfriend ये नहीं हो सकता, चाहे वो गर्लफ्रेंड आपसे छोटी भी हो, क्योंकि आप दो साल के और आपको ये नहीं पता है कि जो अब अगली लड़की पैदा होने वाली है वो आपकी गर्लफ्रेंड होगी, या I am having a boyfriend, right. So वो रिश्ते हो सकते हैं जो आपसे छोटे हैं। तो I am having a brother, sister, daughter, son, grandson, granddaughter, nephew, niece, इस तरीके के रिश्ते आ सकते हैं। नेक्स्ट इजी है, शावर। नहाने के लिए, या नहा रहा हूँ अभी, I am having a shower, बिल्कुल, और मैं रोज़ नहाता हूँ, आई हैव अ शावर। मैं केवल होली पे नहाता हूँ, I have a shower once a year, ठीक है। मैं होली दिवाली दो टाइम नहाता हूँ, तो I have, I have a shower twice a year. तो आई हैव अ शावर, मैं नहाता हूँ, I am having a shower, अभी नहा रहा हूँ। एंड गाइस जो अब सबसे इंपॉर्टेंट इसमें पॉइंट, पॉइंट है जहाँ पे एग्जामिनर सही में हमें कंफ्यूज कर सकता है, दैट इज When you are experiencing something, जब आप इस वक्त कोई चीज़ एक्सपीरियंस कर रहे होते हैं। अगेन मैं बुक्स का एग्जाम्पल दूंगा, प्रॉब्लम। अब according to books, according to logic, 99% cases में I am having a problem गलत है। वाई? बिकॉज मैंने आपको क्वेश्चन सॉल्व करने को दिया, आपसे क्वेश्चन सॉल्व नहीं हुआ तो आपको प्रॉब्लम है, आपको प्रॉब्लम हो रही है नहीं बोल सकते, है ना। जब आप मुझसे पूछने आओगे आप क्या बोलोगे, सर प्रॉब्लम है। समझ में आ रही है बात? तो इसलिए I am having a problem 99% cases में गलत है। अगर इतना पोर्शन आएगा तो हैविंग अ प्रॉब्लम हमेशा गलत। बट एग्जामिनर एक कंडीशन लिख सकता है जिस कंडीशन की वजह से हैविंग अ प्रॉब्लम ठीक हो जाएगा। तो I am having a problem और आई हैव अ प्रॉब्लम में क्या फ़र्क होगा guys? I have a problem is, अब मैंने से फॉर एग्जांपल मेरे सामने 20 बच्चे बैठे हुए हैं, मैंने एक क्वेश्चन दिया सब लोगों को, 20 में से 14 बच्चों ने सॉल्व कर लिया, ठीक है, 4 बच्चों ने छोड़ दिया, उनसे सॉल्व ही नहीं हुआ। तो वो 4 बच्चे किताब बंद करके बैठ गए कि यार इसमें तो प्रॉब्लम है, टीचर से पूछूंगा, सो आई हैव अ प्रॉब्लम। अब बचे 2 बच्चे जो अभी करे जा रहे हैं, काटे जा रहे हैं, करे जा रहे हैं, काटे जा रहे हैं। जब मैं उनके पास जाऊंगा पूछूंगा यार क्या हुआ, समझ नहीं आ रहा, कह रहे सर बस 2 मिनट दे दो, थोड़ी सी प्रॉब्लम हो रही है, I am having some problem. तो क्या हुआ, वो प्रॉब्लम इस वक्त एक्सपीरियंस कर रहे हैं। अगर आप लोग क्रिकेट देखते हैं तो नॉर्मली क्या होता है, अगर बैट्समैन आउट होने से बार बार बचे जा रहा है बट आउट नहीं हुआ है, तो he is having problems. Why? Because he is experiencing that thing at that very moment. So ये जो एक्सपीरियंसिंग वाला सीन है, इसमें एग्जामिनर कोई भी शब्द ला सकता है, उसको केवल एक ऐसी कंडीशन ढूंढनी है जहाँ पे उसका मीनिंग बदल जाए, राइट। अगर एग्जामिनर टाइम बदल सकता है तो आईएनजी ठीक हो जाता है, जो मैंने अपनी फर्स्ट क्लास में बोला था। तो एक्सपीरियंसिंग वाला जो क्वेश्चन है कभी-कभी आता है जब क्वेश्चन बहुत डिफिकल्ट देना होता है उसने, तो हमारे को क्या ध्यान देना है, हमारे को यहाँ ध्यान नहीं देना, हमारे को यहाँ ध्यान देना है। ये कंडीशन मेरे को क्वेश्चन सॉल्व करके देगी, ये वाला पोर्शन क्वेश्चन सॉल्व करके नहीं देगा। तो ये 6-7 जगह है, केवल यही 6-7 जगह है जहाँ पे हैविंग आ सकता है, इसके अलावा हैविंग सब जगह गलत होता है। चलिए, thank you guys.
Thanks for watching the video. If you found this video helpful, press the like button, subscribe to our channel and ring that bell icon so that you can get notified every time we upload a new lesson.